हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ई स्टडी चैनल में। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना जो Paramecium पढ़ रहे हैं उसके बारे में। I hope कि आपने पहले की सारी वीडियोस देख ली होंगी। अगर नहीं देखी हैं तो प्लीज़ करके उन्हें जा कर के देख लीजिए ताकि आपको आज का टॉपिक भी अच्छे से समझ में आ सके। ठीक है, उस दिन हमने बात की थी कल वाली वीडियो में, कल मैंने अपलोड की थी वीडियो, आपने अगर नहीं देखी है तो उसे जाके देखिए। ठीक है, और वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को ज़रूर Subscribe कर दीजिए और बेल आइकन पे ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो को Like एंड Share भी कर दीजिए। ठीक है, चलिए, और मैंने उसमें आपसे पूछा था कि अगर आपको क्वेश्चंस चाहिए, जैसे कि हमें पता है एग्ज़ाम्स आने वाले हैं b.sc के, अगर आपको क्वेश्चंस के फॉर्म में चाहिए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आते हैं, ठीक है, तो मैं क्वेश्चंस के पैटर्न पे करा दूँगी। या अगर आपको सारा पढ़ना है, जैसे कि मैं पढ़ा ही रही हूँ सारा टॉपिक वाइज, तो मैं ऐसे भी पढ़ा दूँगी। आप कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए कि आपको कैसे पढ़ना है, क्वेश्चन वाइज पढ़ना है, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सिर्फ क्वेश्चन करने हैं और उनके आंसर्स करने हैं पूरे, तो वो बता दीजिए, या फिर जैसे मैं पढ़ा रही हूँ वैसे ही पढ़ना है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको याद होगा कि आ, कल वाली वीडियो में मैंने ऑस्मो रेगुलेशन पढ़ाया था कि ऑस्मो रेगुलेशन क्या होता है। ऑस्मो, चलिए मैं एक बार और रिकॉल कर देती हूँ ताकि आपको अच्छे से दूसरा वाला समझ में आ सके। आज हम बात करेंगे लोकोमोशन इन Paramecium की। ठीक है, तो पहले ऑस्मो रेगुलेशन थोड़ा सा बता देते हैं। ऑस्मो रेगुलेशन कुछ नहीं, बस इतना सा है कि जो Paramecium है <clears throat> वाटर में रहता है, आप सबको पता है, तो वो जो वाटर है वो उसकी बॉडी में आता रहता है। ठीक है, वाटर बॉडी उसके सेल में आता रहता है बॉडी में। अगर देखिए वाटर इकट्ठा होता रहेगा होता रहेगा तो एक टाइम पे आके जो Paramecium की सेल है वो बर्स्ट हो जाएगी, फट जाएगी, है ना। तो ऐसा ना होने के लिए, सेल ना फटने के लिए एक अरेंजमेंट होता है Paramecium की बॉडी में, उसको ही हम ऑस्मो रेगुलेशन बोलते हैं। वो क्या होता है कि उसमें जो Paramecium की जो बॉडी है उसमें कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये वाला, इसमें कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होता है, वो चारों तरफ रेडियल कैनाल से कवर रहता है। ठीक है, तो क्या होता है, जो रेडियल कैनाल है वो पानी इसमें से ला के देती हैं किसको, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल को। ठीक है, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल क्या करता है, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल जो Paramecium की पेलिकल वाली लेयर है इससे मिलके फट जाता है और पानी सारा बाहर निकाल दिया जाता है। इस प्रोसेस को हम सिस्टोल बोलते हैं। और जब रेडियल कैनाल पानी लेके आती है कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल में तो उस प्रोसेस को डायस्टोल बोलते हैं। देखिए, जब रेडियल कैनाल से कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल में पानी आएगा तो वो फूलेगा। अब एक बलून का एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे आपने बलून में पानी भरा तो वो फूलेगा, है ना? तो उस फूलने वाली प्रोसेस को ही डायस्टॉल कहते हैं। और जब आप बलून का पानी पूरा निकाल देंगे तो उस वाली प्रोसेस को सिस्टॉल कहते हैं। बलून का पानी ऐसे तो निकलेगा नहीं। आप अगर उसमें जो है सुई प्रेस करेंगे, उसमें सुई चुबाएँगे तो सारा पानी निकल जाएगा। तो बस पानी निकलने के प्रोसेस को सिस्टॉल कहते हैं। और जो आपने उसमें सुई चुभाई, वो क्या समझिए? सुई पैलिकल समझिए, ठीक है? सुई क्या हो गया? पैलिकल हो गया। बलून क्या हो गया हमारा? कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल हो गया, ठीक है? पानी जो निकला सुई चुबाने से उसको सिस्टॉल बोल दिया। और जब पानी भरा हमने उसमें, हम किसी के थ्रू तो भरेंगे, चाहे हम उसे टैप में लगा के भरें, है ना, टैप में लगा के भरें तो रेडियल, वो टैप क्या हो गई? रेडियल कैनाल हो गई। रेडियल कैनाल से हमने कॉन्ट्रेक्टाइल वैक्यूल में पानी भरा, वो डायस्टॉल हो गया, जो निकला वो सिस्टॉल हो गया। I hope कि आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी। वैसे ही मैंने कल वाली वीडियो में भी आपको बताई थी, ठीक है। चलिए आज बात हम कर लेते हैं लोकोमोशन की। देखिए लोकोमोशन क्या होता है, मैंने बताया था लोकोमोशन मतलब चलना, ठीक है। Paramecium जो मूव करता है पानी में, जो मूवमेंट करता है, जो चलता है, वो होता है हमारा लोकोमोशन। अब इसकी प्रोसेस क्या है, देखिए लोकोमोशन की क्या प्रोसेस है, मैंने आपको बताया था, एक मिनट रुकिए, मैंने आपको ये बताया था कि ये Paramecium है, ठीक है, इसके चारों तरफ ये होते हैं सीलिया, बताया था मैंने। आप, आप मेरी फर्स्ट वीडियो वीडियो देखिए, उसमें मैंने पूरा स्ट्रक्चर इसका वो कर रखा है, एक्सप्लेन कर रखा है। तो ये क्या हो गए हमारे सीलिया हो गए, क्या हो गए ये सीलिया। इनकी हेल्प से ही, इनकी हेल्प से क्या करता है Paramecium, आगे की तरफ मूव करता है, पानी में चलता है। आगे इतनी बात समझ में, इसी प्रोसेस को हम लोकोमोशन कहते हैं। अच्छा जी, अब लोकोमोशन होता है क्या, अब हमें पूरा समझना पड़ेगा। ये तो मैंने आपको मोटी मोटी बात बता दी कि जो Paramecium की पेलिकल पे जो असीलिया लगे होते हैं, उनकी मदद से, उनकी हेल्प से सीलिया बढ़ता है, वो Paramecium आगे की तरफ मूवमेंट करता है, है ना। अब इसके अंदर थोड़ा आ, है जो हम पढ़ेंगे, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ थोड़ा समझने की नीड है। तो आप अच्छे से बिल्कुल ध्यान से सुनिए ताकि आपको अच्छे से पूरा समझ में आ सके। और अगर नहीं आता है तो आप कमेंट करके मुझे बताइए, है ना, फिर मैं आपको और समझा दूंगी। और आप जो मैं ये डायग्राम और ये सब लेके आती हूँ, मैं बिल्कुल सीरीज़ वाइज लेके आती हूँ। आप इनका सबका स्क्रीनशॉट लेके अपना एक रजिस्टर बनाइए और उसमें सारे नोट्स लिखिए, ये आपको बहुत हेल्प करेंगे आपके एग्ज़ाम में, ठीक है। तो आप I hope कि आप नोट्स बना रहे होंगे, और अगर आपने अभी तक नोट्स बनाना स्टार्ट नहीं किया है तो देखिए कितना क्लियर आपको सब दिखाई देता है। ये आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, पूरा मैं पेपर सीरीज़ वाइज ही लेके आती हूँ। जैसे अब मैंने कल यहाँ पे ख़त्म किया था अपना पूरा, तो इसके आगे यही है, तो आप उसके आगे टॉपिक डालिए लोकोमोशन और ये पूरा लिखना स्टार्ट करिए, ठीक है। चलिए अब समझ लेते हैं लोकोमोशन पूरा। देखिए Paramecium में लोकोमोशन सीलिया के द्वारा होता है, हम सबको पता ही है। लोकोमोशन जो होता है उसमें पील जो सीलिया होते हैं वो एक उसके आपने कभी देखा है नाव को चलते हुए जो पीछे की तरफ जो उसके वो होते हैं, जिससे नाव चलती है उसको पीछे की तरफ धकेलता है, जो नाविक होता है, जो नाव चलाता है उसे पीछे की तरफ धकेलता है, जिस उस पानी को पीछे की तरफ धकेलता है ना पतवार से उनसे, तो वो नाव आगे की तरफ मूव करती है। ऐसे ही सीलिया करते हैं, बिल्कुल नाव, बिल्कुल बोट के समान। सीलिया क्या करते हैं, पानी को पीछे की तरफ धकेलते हैं ताकि Paramecium आगे बढ़ सके, बिल्कुल एक नाव के समान। ठीक है, कैसे मूव करता है ये, बिल्कुल एक नाव के समान। अच्छा, इस मूवमेंट में दो स्ट्रोक होते हैं। ऐसा समझिए जब हम, जब नाव चलती है तब भी दो होते हैं ना, जब पानी जिनसे हम, आ, सा-, पीछे की तरफ धकेलते हैं वो दो पतवार होते हैं ना, ऐसे इसमें होता है, इसमें भी दो स्ट्रोक होते हैं। इसका एक का नाम रख देते हैं हम इफेक्टिव स्ट्रोक। ये आपको पूरा समझ आएगा, बस आप ध्यान से सुनते चलिए। इफेक्टिव स्ट्रोक कह देते हैं हम एक को, और एक को हम क्या कह देते हैं, रिकवरी स्ट्रोक। क्या कह देते हैं दोस्तों, रिकवरी स्ट्रोक। आ गई आपको इतनी बात समझ में? बस Paramecium एक नाव, आप एक नाव को इमेजिन करिए, ठीक है। नाव में दो होते हैं स्ट्रोक जिनसे पानी पीछे की तरफ होता है, ऐसी सीलिया होता है जो पानी पीछे की तरफ करता है, आ, सीलिया, और Paramecium आगे बढ़ता है। दो स्ट्रोक होते हैं, एक का नाम रख देते हैं हम इफेक्टिव स्ट्रोक, एक का नाम रख देते हैं हम रिकवरी स्ट्रोक। इतनी बात समझ में आ गई? I hope कि आपको आ गई होगी, ठीक है। चलिए अब आगे क्या होता है, दो स्ट्रोक होते हैं जिसमें एक इफेक्टिव स्ट्रोक होता है और दूसरा क्या होता है हमारा रिकवरी स्ट्रोक होता है। अच्छा, इफेक्टिव स्ट्रोक क्या होता है, जब इफेक्टिव स्ट्रोक काम करेगा, अब बस सुनते चलिए, जब इफेक्टिव स्ट्रोक काम करेगा तो सीलिया क्या हो जाएँगे, थोड़े हार्ड हो जाते हैं। हार्ड क्यों हो जाते हैं अब देखिए, हार्ड इसलिए हो जाते हैं कि हार्ड होंगे तभी तो पानी पीछे की तरफ धकेलेंगे, स्मूथ रहेंगे, सॉफ्ट रहेंगे तो पानी पीछे की तरफ जा ही नहीं पाएगा। इसलिए जब इफेक्टिव स्ट्रोक काम करता है, जब इफेक्टिव, इफेक्टिव स्ट्रोक के समय क्या होते हैं, सीलिया थोड़े हार्ड हो जाते हैं और नाव की पतवार के समान ही जल से ट-, अ, टकराते हैं और जल को पीछे की तरफ धकेलते हैं, जिससे Paramecium की बॉडी जल में आगे की तरफ बढ़ जाती है। आ गई आपको इतनी बात समझ में? ठीक है। अच्छा, अब इफेक्टिव स्ट्रोक के बाद दूसरा वाले का नंबर आएगा, रिकवरी स्ट्रोक का नंबर आएगा, है ना। तो रिकवरी स्ट्रोक क्या होता है, जिसमें जो सीलिया होता है ना वो वापस अपनी स्टेज में, अब ऐसे थोड़ी ना है कि हार्ड ही रहेंगे हमेशा, नहीं, जिसमें सीलिया अपनी, अपनी जो ओरिजिनल उनकी शेप है या ओरिजिनल जो उनका साइज़ है या जो ओरिजिनल उनकी शेप है उसमें लौट कर आ जाते हैं, उसको क्या बोल देते हैं हम, रिकवरी स्ट्रोक। अच्छा, ये दुब-, अपनी ही स्टे-, दोबारा क्यों लौट कर आए अपनी शेप में, क्योंकि इन्हें फिर से इफेक्टिव स्ट्रोक में जाना है ना। दोबारा जब रिकवरी स्ट्रोक में लौट के आएँगे तभी तो दोबारा इफेक्टिव स्ट्रोक हार्ड कर पाएँगे, सिर्फ हार्ड ही रहेंगे तो ऐसे तो चल नहीं पाएँगे, है ना। नाव की पतवार देखी है, वो आगे पीछे आगे पीछे होता रहता है, ऐसी सीलियाँ हैं। जब पानी को पीछे की तरफ धकेलेंगे तो क्या हो जाएँगे, उनका जो, आ, सीलियाँ हैं वो हार्ड हो जाएँगे, और फिर जब वो थोड़ा आगे की तरफ आएँगे तो वो क्या हो जाएँगे, सॉफ्ट हो जाएँगे। जब हार्ड हो जाएँगे तो उन्हें इफेक्टिव स्ट्रोक कहेंगे, और जब वो अपनी ही शेप में आ जाएँगे तो उन्हें रिकवरी स्ट्रोक कहेंगे। इतनी सी बस बात है।
आ गई। चलिए एक डायग्राम देख लेते हैं। ये देखिए, अब इसमें देखिए साफ साफ लिखा हुआ है रिकवरी इफेक्टिव स्ट्रोक के समय सीलिया हार्ड होकर नाव की पतवार के समान जल से टकराता है, जिससे Paramecium की बॉडी जल में आगे की ओर बढ़ती है। ठीक है, इफेक्टिव स्ट्रोक के बाद दूसरा रिकवरी की स्ट्रोक होता है, जिससे सीलिया वापस लौटकर फिर से इफेक्टिव स्ट्रोक करने की सिचुएशन में आ जाता है। आगे बात समझ में? सभी सीलिया देखो एक साथ तो गति नहीं करेंगे, एक साथ तो मूव नहीं करेंगे, एक ऊपर से नीचे की ओर मूव करते हैं, ऐसे ऐसे मूव करते हैं, ये ऐसे Paramecium ऐसे मूव करता है। कैसे मूव करता है? ऊपर से नीचे की ओर मूव करता है, जिसे रिदम कहते हैं। ठीक है, आगे बात समझ में? ये Paramecium देखो एक लॉन्गिट्यूडनल मूवमेंट कर रहा है ना, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस बना रहा है, ये देखो ऐसे कर रहा है मूव। तो जब ये मूव करते हैं, जब लोकोमोशन इसमें पूछा जाता है कई बार एमसीक्यू में कि लोक जो लोकोमोशन होता है Paramecium में वो किस टाइप का होता है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस में होता है। ठीक है, आगे इतनी बात समझ में? चलिए अब ये वाला डायग्राम देख लेते हैं। देखिए ये क्या है, इसमें हमने एक डायग्राम के उस बेसिस पे बना लिया इफेक्टिव स्ट्रोक। ये पेलिकल हो गई, ये सीलिया बाहर निकले हुए हैं इसके, इफेक्टिव स्ट्रोक में ये हार्ड हो गए, देखो आगे की तरफ हो रहे हैं ताकि पानी पीछे की तरफ चले। और इसमें रिकवरी स्ट्रोक में क्या हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है। ये बुक से देखिए आपको ज़्यादा समझ में आएगा, बुक का डायग्राम दिखा देती हूँ मैं। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये क्या है हमारा, ये हमारी है पेलिकल, ये हमारे आ गए सीलिया। ठीक है, कैसे हो रहा है देखिए, ये हो गया हमारा इफेक्टिव स्ट्रोक और ये हो गया हमारा रिकवरी स्ट्रोक। आगे इतनी बात समझ में? ये देखिए ये ऊपर की तरफ ऐसे ऐसे आ रहे हैं और ये फिर उल्टे साइड मूव कर रहा है, रिकवरी में उल्टी साइड कर रहा है। ये देखिए इफेक्टिव स्ट्रोक और रिकवरी स्ट्रोक। आगे इतनी बात समझ में? इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, जल्दी बनाइएगा अपनी। आगे पूरा लोकोमोशन समझ में? बस लोकोमोशन इतना ही है। लोकोमोशन सिर्फ यही है कि जो पेलिकल होता है Paramecium की, सॉरी पहला Paramecium की जो अपर मेम्ब्रेन होती है पेलिकल होती है, पेलिकल से सीलिया बाहर निकले होते हैं। लोकोमोशन में कौन हेल्प करते हैं? सीलिया, सीलिया हेल्प करते हैं। सीलिया दो टाइप के वो होते हैं, इफेक्टिव स्ट्रोक और रिकवरी के स्ट्रोक। रिकवरी के स्ट्रोक में क्या होता है, सीलिया हार्ड हो जाते हैं ताकि वो पानी को पीछे से अच्छी तरह धकेल सकें। और दूसरी स्टेज कौन सी होती है, रिकवरी की, रिकवरी के स्ट्रोक, जिसमें सीलिया क्या करते हैं, अपनी पहले वाली पोजीशन में आते हैं ताकि वो दोबारा दोबारा से इफेक्टिव स्ट्रोक कर सकें, हार्ड हो सकें। बस इतनी सी बात है। कैसे करता है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस में करता है, इतनी सी तो बात है बस, है ना। चलिए अब ये इसका भी पूरा लीजिए स्क्रीनशॉट। देखिए इस, इस जब हमने कल कहाँ ख़त्म किया था, ऑस्मो रेगुलेशन पे ख़त्म किया था। अब लोकोमोशन लिखना ये वाला पार्ट, फिर लिखना ये वाला इसके आगे का, ठीक है। अब बात हम करेंगे रिप्रोडक्शन की, कि रिप्रोडक्शन क्या होता है। अब ये वाला लिखना पूरा, reproduction in paramecium. Reproduction in paramecium बस आज मैं आपको ट्रांसवर्स तक ही पढ़ाने वाली हूँ। कॉन्जुगेशन बहुत इंपॉर्टेंट है और ये पूरा लॉन्ग में आता है अलग से कि कॉन्जुगेशन इन Paramecium समझाइए, तो इसका पूरा एक अलग लेक्चर लेना पड़ेगा। कॉन्जुगेशन कल समझाऊंगी। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने खुद ने लिख रखा है, तो आज सिर्फ आप कॉपी में अपनी हाथ तक लिखना, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और यह है इसका डायग्राम ट्रांसवर्स बाइनरी फिशन का, और बुक का भी दिखा देती हूँ, उसका भी स्क्रीनशॉट ले लेना आप। बुक का ये वाला है बच्चों, इनका इसका भी ले लेना, ठीक है, इसका भी ले लेना, बना लेना आप अपनी कॉपी में। बाइनरी फिशन ही हो गया हमारा, इसका पूरा डायग्राम बना लेना। देखिए जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट, ले लिया आपने। चलिए अब, अब समझा दूँ मैं आपको ट्रांसवर्स बाइनरी फिशन। देखिए इसमें दो टाइप का होता है, binary fission, transverse binary fission और कॉन्जुगेशन। ट्रांसवर्स बाइनरी फिशन तो शॉर्ट में आ जाता है, शॉर्ट में कभी आ जाता है तो बहुत ईजी आप समझ जाएंगे, ठीक है। आप याद भी नहीं करेंगे तो आपके दिमाग में रहेगा, मैं इस तरह से आपको समझा दूंगी पूरा। देखिए क्या होता है ट्रांसवर्स बाइनरी फिशन में, डायग्राम से आप देखते चलिए, मैं आपको बताती चलूँगी। मैंने आपको बताया था Paramecium में क्या होते हैं, Paramecium में होते हैं हमारे दो न्यूक्लियस, माइक्रो न्यूक्लियस और मैक्रो न्यूक्लियस। ये मैक्रो हो गया, ये माइक्रो हो गया। इसे छोटा बना लेते हैं थोड़ा, एक मिनट रुकिए, ये छोटा बना लेते हैं, ये मैक्रो, ये माइक्रो, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, मैक्रो और माइक्रो दो होते हैं। अब मैक्रो न्यूक्लियस क्या करेगा, माइटोसिस की हेल्प से डिवाइड होगा। माइटोसिस आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा, नहीं भी पढ़ा होगा तो पूरा माइटोसिस हमारा थर्ड पेपर में है इसके, ठीक है। तो क्या हो गया हमारा जो मैक्रो न्यूक्लियस है वो माइटोसिस की हेल्प से देखो डिवाइड हो गया दो में, हो गया। एक एंटीरियर सिरे पे, एंटीरियर उस पर चला जाएगा, एक पोस्टीरियर पे आ जाएगा। एक एंटीरियर पे चला गया, एंटीरियर एंड पे चला गया, एक पोस्टीरियर एंड पे आ गया, ये आ गए दोनों। अब क्या होगा, जब ये मैक्रो न्यूक्लियस डिवाइड हो जाएगा उसके बाद माइक्रो न्यूक्लियस भी डिवाइड होगा, तो माइक्रो न्यूक्लियस भी डिवाइड हो गया माइटोसिस की हेल्प से माइक्रो न्यूक्लियस भी डिवाइड हो गया, एक एंटीरियर एंड की ओर चला गया, एक पोस्टीरियर एंड की ओर आ गया। जब दोनों, जब दोनों चले जाएंगे, एक एंटीरियर एंड की ओर और एक पोस्टीरियर एंड की ओर, तो बीच में क्या बन जाएगी, ट्रांसवर्स वॉल बन जाएगी। ट्रांसवर्स वॉल बनने के बाद क्या होगा, ये दोनों डिवाइड हो जाएंगे, अलग-अलग हो जाएंगे और क्या बन जाएंगे, न्यू Paramecium बन जाएंगे, ठीक है। ये कब होता है, इसके लिए कुछ कंडीशंस होंगी। जब टेम्परेचर फेवरेबल होता है और जो वाटर है उसमें न्यूट्रिएंट्स की जो, आ, आ, न्यूट्रिएंट्स की जो क्वांटिटी है वो अधिक होती है, ठीक है। कब होता है ये, जब टेम्परेचर फेवरेबल होता है, न्यूट्रिएंट्स की अधिकता ज़्यादा होती है, उस समय Paramecium इस टाइप का ही रिप्रोडक्शन करते हैं। किस टाइप का करते हैं, ट्रांसवर्स बाइनरी फिशन करते हैं। स्क्रीनशॉट तो ले लिया होगा आपने, आगे समझ में कुछ भी नहीं है, मैं पूरा आपको बोल के समझा देती हूँ। देखिए Paramecium में रिप्रोडक्शन कब होता है, ये कॉमन मेथड है, पहली बात तो ये सबसे कॉमन मेथड है Paramecium में रिप्रोडक्शन का। कब होता है, जब टेम्परेचर फेवरेबल होगा, और वाटर में न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा होंगे। तो उस समय Paramecium इसी प्रकार का रिप्रोडक्शन करेंगे, ठीक है। मैक्रोन्यूक्लियस पहले डिवाइड होगा माइटोसिस की हेल्प से, एक पोस्टीरियर एंड की तरफ चला जाएगा और एक एंटीरियर एंड की तरफ आ जाएगा। फिर उसके बाद माइक्रोन्यूक्लियस डिवाइड होगा माइटोसिस की हेल्प से, माइटोसिस के द्वारा ही माइक्रोन्यूक्लियस भी डिवाइड होगा, वो भी कहाँ चला जाएगा, एक एंटीरियर एंड की तरफ आ जाएगा, एक पोस्टीरियर एंड की तरफ आ जाएगा। फिर दोनों के बीच में ट्रांसवर्स वॉल बन जाती है और फिर ये अलग-अलग हो जाते हैं और न्यू Paramecium में कन्वर्ट हो जाते हैं। आ गई अब इतनी बात समझ में? चलिए अब कल क्या पढ़ने वाले हैं हम, कल हम पढ़ने वाले हैं अपना कॉन्जुगेशन। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप ज़रूर देखिएगा कल की क्लास भी। और मुझे प्लीज़ करके कमेंट करके बताइए कि आपको क्वेश्चन वाइज चाहिए या फिर जैसे मैं पूरा पूरा पढ़ा रही हूँ वैसे ही चाहिए आपको, ठीक है। अगर क्वेश्चन वाइज चाहिए होंगे तो मैं सारे इंपॉर्टेंट लॉन्ग लिखवा दूँगी, इंपॉर्टेंट शॉर्ट लिखवा दूँगी, फिर लॉन्ग के सारे आंसर करा दूँगी, ऐसे ही समझा के शॉर्ट के करा दूँगी। जब तक आपका पेपर होगा वन मंथ में हमारा पूरा कंप्लीट हो जाएगा। हम एक रिवीजन सीरीज टाइप से चला लेंगे वो, फिर आपको सारे एम सी क्यू करा दूँगी। इससे बाहर आपका पेपर कहीं नहीं जाएगा। मैं पेपर फर्स्ट का भी पूरा करा दूँगी, पेपर सेकंड का भी और पेपर थर्ड का भी क्वेश्चन वाइज। अब आपको बताना है कि आपको ऐसे सारा पढ़ना है या फिर क्वेश्चन वाइज पढ़ना है। क्वेश्चन वाइज पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपको सिर्फ वही वही पढ़ना रहेगा। अब मैं सारा ही पढ़ा रही हूँ आपको, लेकिन मैं इंपॉर्टेंट बताती चल रही हूँ। कॉन्जुगेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर करके जाइएगा, ठीक है। चलिए आज के लिए बस इतना ही करते हैं, क्योंकि फिर कल कॉन्जुगेशन पढ़ लेंगे या थोड़ा सा कॉन्जुगेशन पढ़ा दूँ। चलिए पढ़ा देती हूँ, थोड़ा ऊपर ऊपर से मोटी मोटी बातें बता देती हूँ ताकि कल आपको अच्छे से समझ में आ सके, ठीक है। चलिए थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। देखिए कॉन्जुगेशन में ये होता है, ये हमारा कैसे हो रहा था, फेवरेबल में हो रहा था, फेवरेबल कंडीशंस में हो रहा था। ये हो रहा था हमारा फेवरेबल में, ये होगा अनफेवरेबल में, जब अनफेवरेबल कंडीशन होती है। तो क्वेश्चन कई बार ऐसे भी आ जाता है कि जो अनफेवरेबल कंडीशन में एक रिप्रोडक्शन होता है उसके बारे में पूरा एक्सप्लेन कीजिए। क्या होता है वो कॉन्जुगेशन होता है, बच्चों को नहीं पता चलता है, साफ लिखा हुआ आता है तो बच्चे एकदम लिख देते हैं कॉन्जुगेशन के बारे में आया लिख दिया। लेकिन जब अनफेवरेबल और ऐसे फेवरेबल आ जाता है तो थोड़ा कन्फ्यूज़न हो जाती है जिन्होंने डीपली नहीं पढ़ा होता है। तो ये आप याद रखिएगा, कॉन्जुगेशन अनफेवरेबल कंडीशन में होता है। कैसे कंडीशन में होता है दोस्तों? अनफेवरेबल कंडीशन में होता है। इसमें एक ही Paramecium डिवाइड हो रहा था, है ना, एक ही Paramecium, अभी तो बताया मैंने, एक ही Paramecium तो हो रहा था डिवाइड, ऐसे ट्रांसवर्स बन रही थी, ऐसे करके ये माइक्रोन्यूक्लियस आ गया। इसमें क्या होता है, इसमें दो Paramecium, अ, पार्ट लेते हैं। इसमें कौन पार्ट लेते हैं? दो Paramecium पार्ट लेते हैं, ठीक है। कॉन्जुगेशन होने से पहले की स्टेज इसमें कहलाती है प्रो कॉन्जुगेट। कौन सी स्टेज कहलाती है? प्रो कॉन्जुगेट। इसमें क्या होता है, ये जो दोनों Paramecium हैं ये पूरी लंबाई में एक दूसरे से मिल जाते हैं। कैसे मिल जाते हैं? पूरी लंबाई में एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। और जो इनकी ओरल ग्रूव, ओरल ग्रूव क्या होती है, अगर आपने मेरे पहले के लेक्चर देखे होंगे तो आप ये क्वेश्चन नहीं करेंगे कि ओरल ग्रूव क्या होती है, क्योंकि मैंने सारे लेक्चर्स में ओरल ग्रूव को एक्सप्लेन बहुत अच्छे से किया है, ठीक है। तो आप अगर अब मैं आपको नहीं बताने वाली ओरल ग्रूव क्या होती है, आपको पहले वाले लेक्चर्स देखिए फिर पता चलेगा। देखिए अब इसमें मैं एक अच्छे से बता देती हूँ। फर्स्ट, फर्स्ट थिंग क्या है कि कॉन्जुगेशन जो होता है वो अनफेवरेबल कंडीशन में होता है। इसमें दो Paramecium पार्ट लेते हैं, ये आपस में लंबाई में ऐसे जुड़ जाते हैं, ठीक है। कॉन्जुगेशन होने से पहले प्रो, जो स्टेज होती है वो प्रो कॉन्जुगेट स्टेज कहलाती है, ठीक है। अभी दोनों Paramecium आपस में जुड़ गए, यहाँ पे होती है oral groove, tube like structure होता है ओरल ग्रूव, वो दोनों समाप्त हो जाएँगी, डिस्ट वो हो जाएँगी, समाप्त हो जाएँगी, ठीक है। और दोनों के जो बीच में है वो एक पोर बन जाता है। क्या बन जाता है? पोर बन जाता है। अच्छा, पोर क्यों बन जाता है? अरे भाई जब बीच में पोर बनेगा तभी तो इन दोनों का जो एक्टोप्लाज्म है वो आपस में मिलेगा। आ रही है बात समझ में? देखिए ये Paramecium है, ये दोनों आपस में एक दूसरे से जुड़ गए, यहाँ पे लगी होती है ओरल ग्रूव, वो हो गई ख़त्म। अब इनके बीच में क्या बन जाएगा? इनके बीच में यहाँ पे बन गया एक पोर। जब पोर बन गया तो इसका मटेरियल इसमें आ सकता है, इसका मटेरियल इसमें आ सकता है, तो दोनों के एक्टोप्लाज्म क्या होगा, एक दूसरे से मिल गए, ट्रांसफ़र हो गए, आपस में जुड़ गए। आगे इतनी बात समझ में? I hope कि आपको अब आ गई होगी, ठीक है। और इन्होंने क्या बना लिया, एक साइटोप्लाज्मिक ब्रिज बना लिया। क्या बना लिया इन्होंने? साइटोप्लाज्मिक ब्रिज बना लिया, ठीक है। अब बस आज के लिए इतना ही करेंगे, अब बाकी का कल पढ़ेंगे, क्योंकि फिर कॉन्जुगेशन फिर पूरा ही हो जाएगा और आपको समझ में भी नहीं आ पाएगा। बस आप दिमाग में रखिएगा कॉन्जुगेशन अनफेवरेबल कंडीशन में होता है। इसमें दो Paramecium पार्ट लेते हैं, दो पैरा, जब आप ओरल ग्रूव पढ़ के आएँगे ना तभी आगे का बताऊँगी। अब आप ओरल ग्रूव पढ़ के आइए, पहले पहले वाली मेरी वीडियोस देखिए, ठीक है। ओरल ग्रूव दोनों समाप्त हो गई, बीच में क्या बन गया, एक होल बन गया। अब होल तो ज़रूरी है बनना, तभी तो एक दोनों के एक्टोप्लाज्म होंगे, जब दोनों की वॉल टूटेगी और बीच में होल बनेगा, है ना, है वो दोनों के होल बन गए, इसका मटेरियल इसमें आ गया, इसका मटेरियल इसमें आ गया, इन्होंने क्या बना लिया। अब ऐसे तो आएगा नहीं, कुछ चाहिए भी सामान, ठीक है। अच्छा एक बात बताइए, जब एग्जाम्पल, चलिए एग्जाम्पल क्या दूँ मैं, चलिए एक, एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे दो रूम है, ठीक है। अब दो रूम को हमें कनेक्ट करना है, ये दो रूम है हमारे, उनको कनेक्ट करना है, इसमें से हमें कुछ सामान लेना है आपस में, है ना। हमें कोई ऐसी विंडो बनानी है जिससे हमें बाहर ना जाना पड़े आपस में। किसी किसी घर में किचन में होता है ऐसा, रूम से जो किचन अटैच होती है उसमें क्या होता है, एक विंडो होती है, उसी के, उसी से समझिए अब आप। ये रूम हो गया, ये किचन हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे सामान, अब क्या करते हैं, आलसी होते हैं हम तो, क्या करेंगे, जाना पड़ेगा उठ के खाना लेने, क्या करेंगे, मम्मी यार किचन में से दे दो प्लीज़, विंडो में से दे दो। तो मम्मी क्या करेंगी, विंडो में से दे देंगी खाना, विंडो में से दे देंगी। तो इसको और इसको जोड़ने के लिए, खाना देने के लिए बीच में एक विंडो तो है ना, तो ऐसे ही वो होल है। खाना उनका बीच का आपस का जो, जो भी मैटर है उसको एक्सचेंज करने के लिए क्या है, एक, एक विंडो है, ठीक है। और यहाँ पे क्या बना लिया, एक ब्रिज बना लिया।
आ गई इतनी बात समझ में? बस इतना ही आज के लिए। कॉन्जुगेशन कल पढ़ाऊंगी मैं पूरा, ओरल ग्रुप आप पढ़ के आइएगा, फिर कल जल्दी से पूरा कॉन्जुगेशन फिनिश करेंगे और ये चैप्टर भी बस फिनिश हो जाएगा। इसमें क्या रह गया, बस आपका कॉन्जुगेशन रह गया, उसका पूरा कॉन्जुगेशन के बाद आपका रह गया है, फिर उसके बाद एम्फीमिक्सिस रह गया और एंडोमिक्सिस रह गया। ये तो छोटे से ही हैं बस। एम्फीमिक्सिस पे शॉर्ट नोट आता है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पढ़ के जाइएगा। एम्फीमिक्सिस रह गया हमारा और कॉन्जुगेशन रह गया। कॉन्जुगेशन तो बहुत बड़ा है, सिग्निफिकेंस है कॉन्जुगेशन के और फैक्टर्स अफेक्टिंग जो होते हैं कॉन्जुगेशन के वो सब हैं। तो कॉन्जुगेशन अपने आप में एक बड़ा टॉपिक है और लॉन्ग में ही ज़रूर आता है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ करके लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर Subscribe कर दीजिए, ठीक है। चलिए, और हाँ, आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि क्वेश्चन वाइज चाहिए या ऐसे ही चाहिए। Okay, bye bye, have a great day.